तो कैसे हो आप सब? asia cup शुरू हो चुका है। पहला मुकाबला अफगानिस्तान ने जीता, दूसरा मुकाबला इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच बहुत धमाकेदार मुकाबला हुआ। वही एक्सपेक्ट करेंगे match number three Afghanistan versus Bangladesh. दोनों ही ताकतवर टीमें हैं, तो यहाँ जानेंगे मुकाबला हो कहाँ रहा है एंड दोनों ही टीम की स्ट्रेंथ एंड वीकनेस पर बात करेंगे। देन बताएंगे कि इस पिच पर कितना स्कोर प्रिडिक्टेबल है और यहाँ पर जीत किसकी रहने वाली है। छोट जानने के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इनके बीच मुकाबले कितने हुए हैं। इनके बीच आठ मुकाबले हुए जिसमें से पाँच में अफगानिस्तान को जीत मिली है और तीन में बांग्लादेश को जीत मिली है। तो अगर अफगानिस्तान जीतता है तो आप यहाँ पर शौक नहीं होइएगा, अगर बांग्लादेश भी जीतता है तो भी शौक नहीं होएगा। दोनों बराबर की टक्कर की टीमें हैं यहाँ पर। सो यहाँ पर अगर हम बात करें कि मुकाबला हो कर रहा है, शारजा ग्राउंड भी हो रहा है जो कि है आपका यूएई में, काफ़ी शानदार ये स्टेडियम माना जाता है। सो यहाँ की पिच से जुड़ी आपको मैं बात बता दूं कि यहाँ पर अभी तक 25 मुकाबले हुए इंटरनेशनली और 16 मुकाबले जीती है पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम और 9 मुकाबले जीती है बाद में गेंदबाजी करने वाली टीम। और यहाँ पर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 150, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 125। सो यहाँ पर आप पहले गेंदबाजी भी कर सकते हैं, बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो पिच है वो स्लो होती जाएगी, यहाँ पर ड्यू फैक्टर नज़र नहीं आएगा। ऐसा नहीं कि आप टॉस जीत के आंख मूंद के गेंदबाजी चूज़ कर लो और आप इजीली इस मैच में अपर एंड होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहने वाला। अगर आप पहले बल्लेबाजी करते हो, पावर प्ले में पचास से ऊपर रन रखिए और एक सौ सत्तर अस्सी तक स्कोर रखिए, आप यहाँ पर ईजिली जीत सकते हैं। तो यहाँ पर पहले हम बात करते हैं कि इसकी बांग्लादेश का स्क्वाड जानेंगे कि बांग्लादेश के स्क्वाड में आपको पता है कि इनके बहुत सारे खिलाड़ी चोटिल हो गए थे। सो इनकी जो playing 11 है उसमें थोड़ा बहुत उलटफेर आपको देखने को मिलने वाला है। तो बात करते हैं जो इनके ओपनर होने वाले वो एनामुल हक और मोहम्मद नईम होने वाले हैं। इसके बाद आपको देखेंगे शाकिब अल हसन, फिर अफीफ हुसैन दिखेंगे, देन मुशफिकर रहीम आएंगे, फिर महमुदुल्लाह आएंगे, फिर आएंगे आपके सबीर रहमान, फिर मेहदी हसन, सैफुद्दीन नसूम अहमद एंड फिर आएंगे आपके मुस्ताफिजुर रहमान। सो ये होने वाली है बांग्लादेश की playing 11। अब बात करते हैं कि अफगानिस्तान की क्या playing 11 होगी। सो उसमें आपको हज़रतुल्लाह ज़ज़ाई दिखेंगे, फिर आपको रहमानुल्लाह गुरबाज दिखेंगे, फिर आपको इब्राहिम ज़ादरान, नजीबुल्लाह ज़ादरान, फिर करीम जनत, मोहम्मद नबी, राशिद खान, अजमतुल्लाह उमरज़ाई, नवीन उल हक, मुजीबुर रहमान, फजल हक फारूकी। सो सबसे पहले कंडीशन रखता हूँ बांग्लादेश को कि अगर बांग्लादेश को जीतना है तो उनको क्या करना होगा कि पावर प्ले के अंदर दो से दो या दो से ऊपर विकेट अफगानिस्तान की लेनी होगी आपको और पचास से ऊपर स्कोर नहीं जाने देना। देन उसके बाद जो डेथ ओवर है वहाँ पर मुस्ताफिजुर रहमान का चलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जानते हो कि अफगानिस्तान के पास अच्छे फिनिशर लाइक मोहम्मद नबी हैं, उमा और करीम जनत भी स्कोर लगा सकते हैं, राशिद खान भी हिट लगा सकते हैं। सो जो अफगानिस्तान के जो नीचे के पाँच छः सात के जो बल्लेबाज हैं वो हिट लगा सकते हैं। तो अगर बांग्लादेश को जीतना है तो उनको स्कोर 150 से प्लस ना जाने दे अफगानिस्तान को।
और अगर अफगानिस्तान को जीतना तो आप जानते हो कि जो उनकी ओपनिंग पार्टनरशिप है, अगर वो पावर प्ले निकाल जाते हैं बिना विकेट खोए सो वो कुछ भी कर सकते हैं। एंड शाकिब अल हसन से उनको बच के रहना होगा। इसके अलावा बात करते हैं हम कि इनके जो फजल हक फारूकी है ना, सो उनकी जो स्विंग जिसने श्रीलंका को शौक किया था तो बांग्लादेश को भी सरप्राइज़ कर सकते हैं वो। सो इनसे बच के रहना होगा फजल हक फारूकी से बांग्लादेश को। सो यहाँ पर मेरे हिसाब से थोड़ा सा टफ डिसीजन है, मेरी दोनों ही फेवरेट टीमें हैं, तो थोड़ा सा टफ डिसीजन मेरी तरफ से आने वाला है। तो इस मुकाबले में अफगानिस्तान का पलड़ा एक दो परसेंट से भारी है, यूँ बांग्लादेश भी जीत सकती है, परंतु जो कंडीशन बता रही है ना, जो मोमेंटम बता रहा है, वो कहीं ना कहीं अफगानिस्तान कुछ बड़ा कर सकता है, परंतु बांग्लादेश भी बिल्कुल भी हल्की टीम नहीं है, वो एक बहुत ही शानदार टीम है और यहाँ पे वो बहुत अच्छा खेलते हुए देखने वाले हैं। दोनों ही टीमों को बेस्ट ऑफ लक है। सो दोनों ही टीमों के जो फ़ैन है, comment बॉक्स में आप बताएं कि आपकी टीम से आज कौन सुपरस्टार होने वाला है, कौन आपकी टीम के लिए चमकने वाला है। अपने फेवरेट खिलाड़ी अपने comment बॉक्स में ज़रूर बताएं और राय दें कि आने वाले वीडियो आप कैसी देखना चाहेंगे। सो इस asia cup में क्या आप फाइनल देखेंगे? सो इंडिया पाकिस्तान के बारे में आपकी क्या राय है? चैनल पर पहली बार आए तो उसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।